Good morning students, hope you all are doing well. Today we will discuss about our remaining part. Now start, T-O-U-C-H touch, Y-O-U-R-U-R, C-H-E-S-T chest, A-G-A-I-N again, touch your chest again. आपनी क्या करने हैं? आज फिर आपनी अपनी दुबारा चेस्ट को मीन शाती को टच करने हैं. आपने क्या करने हैं? एक लंबा सांस लेने हैं और उसको रोकना है. H-A-S has, Y-O-U-R-U-R, C-H-E-S-T chest, V-E-C-O-M-E become, B-I-G-G-E-R bigger. Has your chest become bigger? क्या आपकी चेस्ट हैं जो बड़ी हो गई हैं? ओक्या आपनी देखना हैं? लंबा सांस लेकर आपनी सांस को रोकना हैं. और देखना हैं कि आपकी जो चेस्ट है, जो चाती है वो बड़ी हो गई है. Now next, T-H-E-S-C-D-E-S-A-R-E-R-Y-O-U-R-U-R-T-E-W-O-2-L-U-N-G-S-Lungs-N-O-W-N-O-W-N-O-F-U-L-L-F-U-L-O-F-O-F-A-I-R-E-R These are your two lungs now full of air. Lungs का मीनिंग क्या होता है? फेफड़ी. अब आपने देखना है कि जो आपके दोनों फेफड़ी हैं, वो हवा के साथ बर गए हैं. ये देखिए ये आपके टू-Lungs हैं. ये दोनों क्या हो जाएंगे जब आप लंबा सांस लोगे और उसको रोकोगे, ये दोनों क्या करेंगे? हवा के साथ बर जाएंगे. आपके स्टमक के पास होती है, नाप बोलते हैं हम बच्चे उसको हिंदी में. ये वो प्लेस होती है, जहां पे आपका पेट होता है, ओके स्टमक मेंस पेट. जो हम खाना खाते हैं, वो कहां पे जाता है, हमारे पेट में जाते हैं. ये देखिए, बच्चे ये अब मारी क्या है पिच्चर स्टमक की. ओके स्टूडेंट आपनी इसको रीड करने हैं अच्छे से और अंडर्स्टेंड करने हैं. थैंक्यू स्टूरेंट्स एड़ आव नाइस दे. झालेठ पर अंडर्स्टर स्टूरेंट्स एड़ आव नाइस लाव नाइसींड नाइसींड़ें विच्चर स्टमक की. झाल झाल